पंजाब के पांच बार मुख्यमंत्री रहे प्रकाश सिंह बादल अब हमारे बीच नहीं रहे हैं। तो ऊपर वाले से दुआ करिए आप लोग कि इनकी आत्मा को शांति मिले और इस दुख की घड़ी में इनके परिवार को सहन शक्ति दे। और आपको बताऊं, एक संघर्षशील, संघर्ष करने वाले नेता रहे हैं और आप देखेंगे कि सरपंची से इन्होंने शुरू की थी अपनी राजनीति। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे और इनका पारिवारिक बैकग्राउंड किस तरह का रहा है, शिक्षा किस तरह की रही है, राजनीतिक सफर किस तरह का रहा है, इन्हें बहुत सारे पुरस्कार भी मिले हुए हैं, उन पर भी हम लोग बात करेंगे। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये हैं प्रकाश सिंह बादल। ये आप देखिए इनका परिवार है, क्या है इनका परिवार आपको दिखाई दे रहा है, देखिए ये इनका परिवार है और इनका संबंध पंजाब से था। कहां से था? पंजाब से। और आप सभी जानते हैं पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है और इसकी सीमा आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर से लगती है। कहां से लगती है? जम्मू कश्मीर से लगती है। इसे अगर हम लोग राज्य बनाने की बात करें तो आप देखेंगे 1 नवंबर 1966 में पंजाब को राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 117 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 13 सीटें हैं। पचास हजार तीन सौ बासठ वर्ग किलोमीटर में आपका पंजाब फैला हुआ है। क्या फैला हुआ है? पंजाब फैला हुआ है। अगर हम लोग प्रकाश सिंह बादल के जन्म की बात करें तो 8 दिसंबर 1927 को अबुल खुराना नामक गांव, अब जो पाकिस्तान में पड़ता है, वहां हुआ था। और आपको मालूम है कि जो पाकिस्तान वाला हिस्सा है ना, ये 1947 तक हमारा हिस्सा था। 1947 में भारत से अलग होकर पाकिस्तान बना था। देखिए लद्दाख हो, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, पांच राज्यों की सीमा हमारी लगती है अभी पाकिस्तान से। और जो बांग्लादेश है ये पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, पाकिस्तान के साथ ही अलग हो गया था 1947 में। लेकिन 1971 में आप देखते हैं कि भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था, उसी समय आपका बांग्लादेश आजाद हो गया था। ठीक है, तो आप देखेंगे कि एक बे एक जाट सिख परिवार से थे और प्रकाश सिंह बादल की पत्नी का नाम सुरिंदर कौर था। उनका डे, उनकी डेथ हो गई थी कुछ समय पहले। प्रकाश सिंह बादल की एक बेटी और एक बेटा है, सुखबीर सिंह इनके बेटा है।
और इनकी शिक्षा की बात करें तो प्रकाश सिंह बादल लाहौर के क्रिश्चियन कॉलेज में उन्होंने शिक्षा ली है। उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रकाश सिंह बादल शिरोमणि अकाली दल के सदस्य बने थे। और प्रकाश सिंह बादल ने साल उन्नीस सौ सैंतालीस में राजनीति शुरू की थी। उन्होंने सरपंच का चुनाव लड़ा और जीत भी हासिल की थी और तब वह सबसे कम उम्र के सरपंच बने थे। उन्होंने अपना पहला विधानसभा चुनाव उन्नीस सौ सत्तावन में जीता। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अगर आपको विधायकी का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। फिर आप देखेंगे कि उन्नीस सौ उनहत्तर में वह दोबारा विधानसभा चुनाव जीत जाते हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ सत्तर तक उन्होंने सामुदायिक विकास, पंचायती राज, पशुपालन, डेयरी आदि से संबंधित मंत्रालयों में कार्यकारी मंत्री के रूप में काम किया। प्रकाश सिंह बादल उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर, उन्नीस सौ सत्तर से अस्सी, उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार दो में पंजाब के मुख्यमंत्री और उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी और दो हज़ार दो में नेता विपक्ष भी रहे हैं। और मोरारजी देसाई के शासनकाल में वह आप देखिए सांसद भी बने। उन्होंने केंद्रीय मंत्री के तौर पर कृषि और सिंचाई मंत्रालय का उत्तरदायित्व सौंपा गया था। मुख्यमंत्री के तौर पर उनका आखिरी कार्यकाल मार्च 2017 में पूरा हुआ था। इसके अलावा आप देखिए प्रकाश सिंह बादल सिख धर्म पर आधारित राजनीतिक दल शिरोमणि अकाली दल के अध्यक्ष भी थे। वहीं 2022 में जो आप देखते हैं विधानसभा चुनाव हुए थे पंजाब में, उसमें आप देखिए इन्होंने चुनाव लड़ने के बाद वह सबसे उम्र के उम्मीदवार बने थे। हालांकि अपने राजनीतिक करियर में पहली बार उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। कहते हैं कि अधिक उम्र के कारण वे चुनाव भी लड़ना नहीं चाहते थे, लेकिन सुखबीर बादल के कहने और पंजाब में जो अकाली अकाली दल की दयनीय स्थिति थी उसके बाद प्रकाश सिंह बादल चुनाव में उतरे थे। लेकिन आप देखिए अंतिम समय में इन्हें हार का सामना करना पड़ा था। आप देखेंगे कि अगर हम लोग इनके इन्हें मिले पुरस्कारों की बात करें तो पंथ रतन 11 दिसंबर 2021 को बादल को अकाल तख्त द्वारा पंथ रतन फक ए फक्र ए कौम शाब्दिक रूप से धर्म का गहना समुदाय का गौरव की उपाधि से सम्मानित किया गया था। उन्हें स्वर्ण मंदिर परिसर में सभी पांच तख्तों के जत्थेदारों की उपस्थिति में सिरोपा सम्मान का वस्त्र, एक तलवार और एक चांदी की पट्टिका के रूप में पंथ रतन फकर के प्रशस्ति पत्र के शिलालेख के साथ इस उपाधि से सम्मानित किया गया था। एक कौम बादल को सिख पंथ के उनकी सेवा के लिए विरासत एक खालसा जैसे सिख धर्म से संबंधित कई स्मारक बनाने के अलावा लंबे समय तक कैद रहने और विभिन्न अकाली दल आंदोलनों के दौरान अत्याचार का सामना करने के लिए इस उपाधि से सम्मानित किया गया।
और नागरिक अधिकारों के उल्लंघन आरोप, आरोपों और पंजाब के सिखों द्वारा सामना किए गए उत्पीड़न का पहचानने में विफलता के कारण 10 नवंबर 2015 को सरबत खालसा में सिख पंथ द्वारा यह पुरस्कार वापस ले लिया गया था। और कई राजनीतिक से संगठन जैसे दल खालसा, खाल खालरा मिशन संगठन, पंजाब मानवाधिकार संगठन, खालसा पंचायत, न्यामी खालसा संगठन है। और एसजीपीसी के पूर्व महासचिव मंजीत सिंह कलकत्ता ने तर्क दिया था कि यह पुरस्कार मरणोपरांत दिया जाता है। इसके बाद इसके जवाब में अकाल तख्त के जत्थेदार ज्ञानी गुरबचन सिंह ने मास्टर तारा सिंह का उदाहरण दिया था और जिन्हें यह पुरस्कार उनके जीवन काल में ही दिया गया था। और दल खालसा नेता कंवर पाल सिंह ने इसे चाटुकारिता करा दिया क्योंकि बादल अप्रत्यक्ष रूप से एसजीपीसी पर को नियंत्रण करते थे। चलिए, पद्म विभूषण मिला था इन्हें और पद्म विभूषण आप देखिए उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुआ था। राष्ट्रपति उस समय के प्रणब मुखर्जी ने 30 मार्च 2015 को राष्ट्रपति भवन नई दिल्ली में एक नागरिक अलंकरण समारोह में पंजाब के मुख्यमंत्री उस समय रहे श्री प्रकाश सिंह बादल को पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया था। और इसमें आप देखेंगे कि हालांकि उन्होंने 3 दिसंबर 2020 को 2020-21 के भारतीय किसान आंदोलन के विरोध में इस पुरस्कार को वापस भी कर दिया था। लंबे समय तक तीन कृषि कानूनों के खिलाफ जो आंदोलन चला था ना, उसी की बात हो रही है। एस वाई एल नहर का मामला ये क्या है? उन्नीस सौ बयासी में सतलुज यमुना लिंक का मुद्दा सामने आने के बाद से पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल ने इसे अस्वीकार करने में मुखर रहे और पंजाब के किसानों और के अधिकारों की रक्षा के लिए आगे बढ़कर इन्होंने नेतृत्व किया कर रहे हैं। उन्होंने यह सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई कि एस वाई एल कभी भी एक वास्तविक वास्तविकता नहीं बननी चाहिए और यहां तक कि अप्रैल उन्नीस सौ बयासी में नहर रोको मोर्चा का नेतृत्व करने के लिए गिरफ्तार भी हुए थे। उनका मानना है कि केंद्र ने लगातार कांग्रेस सरकार के साथ घोर अन्याय करती रही है और वाई एस वाई एल नहर के नाम पर पंजाब को पानी बांटने पर मजबूर कर रहे हैं। हालांकि उनके नेतृत्व में पंजाब सरकार विधानसभा में पंजाब सतलज यमुना लिंक नहर ये स्वामित्व अधिकारों का हस्तांतरण विधेयक 2016 को अपनाने का एक ऐतिहासिक निर्णय भी लिया गया था। और 14 मार्च 2016 को लिए गए इस निर्णय के साथ हरियाणा में पानी ले जाने के लिए पंजाब में बनाई गई 121 किलोमीटर लंबी सतलज यमुना लिंक नहर को गैर अधिसूचित विघटित करने की प्रक्रिया शुरू की गई थी। और प्रकाश सिंह बादल ने कई बार स्पष्ट रूप से व्यक्त किया कि पंजाब के पास किसी के लिए पानी की एक बूंद भी नहीं है। पानी को लेकर आप देखते हैं जो चलता रहता था, ठीक है। और समस्याओं की बात करें तो प्रकाश सिंह बादल के साथ उनकी पत्नी सुरेंद्र कौर, बेटे सुखबीर और सात अन्य के खिलाफ 2003 में भ्रष्टाचार निवारक अधिनियम के तहत विभिन्न प्रभावों के प्रावधानों के तहत मामला भी दर्ज किया गया था। और सात साल के लंबे मामले के बाद 2010 में मोहाली के एक स्थानीय अदालत ने सभी आरोपितों को बरी कर दिया था। आपत्तिजनक सबूत की कमी के कारण ये हुआ था। 2007 में रोपड़ जिले में गठित विशेष अदालत के समक्ष 11 प्रमुख गवाह अपने बयान से मुकर गए थे।
गदर ए कौम ब्रांड, ये 10 नवंबर 2015 को अवतार मक्कर के साथ बादल को सरबत खालसा के रूप में जाने जाने वाले सिख समुदाय की एक सभा द्वारा गदर ए कौम विश्वास के लिए गद्दार के रूप में ब्रांडेड किया गया था। वह उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगे में उनकी कथित भूमिका के कारण है। मृत्यु की बात करें तो आप देखिए 25 अप्रैल 2023 को पंजाब के मोहाली में ये पंचानवे साल की उम्र में इनकी डेथ हो गई है। तो ये शॉर्ट कहानी आप लोग कह सकते हैं, शॉर्ट biography कह सकते हैं। कौन किसकी है? प्रकाश सिंह बादल की है। और किसी के बात बारे में बात करनी हुआ करें, जानना हुआ करें तो आप उसका नाम नीचे लिख सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।